हाय, जियोग्राफी एक देश की बहुत कुछ चीज़ों को डिटरमाइन करती है। इवन आप शायद ये सुन के चौंक जाओगे कि जियोग्राफी एक देश की इंटरनल पॉलिटिक्स को भी डिटरमाइन करती है। तो फिफ्थ सेमेस्टर में सेटलमेंट जियोग्राफी के अंदर एक टॉपिक था primate City. Primate City एक ऐसे शहर को कहा जाता है जो एक देश की मोस्ट पॉपुलर सिटी हो और जिसकी आबादी उस देश की दूसरी सबसे बड़ी शहर की आबादी के ऑलमोस्ट डबल हो। और तो और जो शहर पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली और कल्चरली इंटायर नेशन को डोमिनेट करता हो। उदाहरण के तौर पे आप फ्रांस को ही देख लो। फ्रांस की सबसे बड़ी शहर पेरिस की आबादी है लगभग एक करोड़ एंड फ्रांस की दूसरी सबसे बड़ी शहर मार्सेल की आबादी है लगभग बीस लाख। यहाँ पर हम एक देश की प्राइमेसी इंडेक्स को भी कैलकुलेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल आपके सामने है। जितना ज्यादा ये प्राइमेसी रेशियो होगा उतना ही एक देश की पॉपुलेशन और वेल्थ एक ही जगह पर कंसंट्रेटेड रहेगा। ये चीज ज्यादातर नेशन स्टेट्स और नॉन फेडरल स्टेट्स में देखने को मिलते हैं, like France, Bangladesh, Japan, Korea etcetera. अब क्योंकि इंडिया, पाकिस्तान, साउथ अफ्रीका जैसे देश नेशन स्टेट नहीं है, इसीलिए इन सब देशों में आप लोगों को किसी प्रकार का primate City देखने को नहीं मिलेंगे। खैर, ये तो एक जियोग्राफिक कंसेप्ट हुआ। अब आपको मेरा एक कंसेप्ट बताता हूँ जो मैंने खुद ऑब्जर्व किया है। दुनिया में ऐसे कुछ कंट्रीज है जहां पर आपको कोई primate City देखने को नहीं मिलेंगे, पर वहां पे एक चीज क्या होता है कि पूरे देश के most of population and wealth सिर्फ दो तीन पॉकेट्स में कंसंट्रेटेड रहता है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है स्पेन और तुर्की। स्पेन का तो बता ही दिया, तुर्की का दो मेन सेंटर है इस्तांबुल और अंकारा। अभी तक जो मैंने डिस्कस किया, I hope आपको थोड़ी बहुत आइडिया हो गया होगा इसके बारे में। अब मेन टॉपिक पर आते हैं। यहाँ पे नोटिस करने वाली बात यह है कि जिन सब देशों में primate City या फिर सेवरल पॉकेट्स जैसी शहर बनता है, वहां पर Military coup या कूप अटेम्प्ट की घटनाएं ज्यादा देखने को मिलते हैं। एग्जाम्पल्स भरे पड़े हैं। अब हालांकि इसका एक्सेप्शंस भी है, पर इसकी संख्या बहुत ही कम है। Primate City एक देश की सबसे पॉपुलेटेड और इकोनॉमिकली एडवांस रीजन होता है। मतलब एक तरह से ये शहर एक देश में इकोनॉमिक एपिसेंटर के रूप में उभरता है। देश विदेश के बड़े-बड़े कंपनीज और इंस्टीट्यूशंस की हेडक्वार्टर्स भी यहाँ पे लोकेटेड होता है। इसीलिए इस टाइप का शहर एक देश की इकोनॉमी में एक बड़ा हिस्सा कंट्रीब्यूट करता है। ऊपर से ये शहर उस देश की पॉलिटिकल और एजुकेशनल सेंटर भी होता है। बड़े-बड़े यूनिवर्सिटीज के साथ-साथ parliament building, supreme court, ministries का हेडक्वार्टर्स भी यहाँ पे लोकेटेड होता है। इस वजह से इस टाइप के शहर एक देश के लिए एक चोक पॉइंट जैसा बन जाता है। अगर किसी तरह से इस शहर को कब्जा लिया जाए तो इंटायर कंट्री इससे बुरी तरह से इफेक्टेड होगा। इसीलिए रेबल ग्रुप्स, प्रोटेस्टर्स हमेशा इन्हीं शहरों को टारगेट करते हैं, खासकर गवर्नमेंट बिल्डिंग्स को। और इसीलिए primate City वाले देशों में तख्ता पलट जैसी घटनाएं ज्यादा देखने को मिलते हैं, because एक primate City देश के अंदर कूप की संभावना को कई गुना बढ़ा देता है।
नेहरू जी के अलावा ये दूसरा कारण है कि क्यों इंडिया में आज तक एक कूप अटेम्प्ट तक भी नहीं हुआ, क्योंकि इंडिया में primate City तो छोड़ो, कोई ऐसी पॉकेट जैसी शहर भी नहीं है जहां पर देश की ज्यादातर वेल्थ कंसंट्रेटेड हो। इसके साथ ही इंडिया में अर्बन पॉपुलेशन रूरल पॉपुलेशन के तुलना में बहुत ही कम है, सो दैट्स द रीजन. हाँ, पर इंडिया में फेडरल लेवल पे आपको बहुत सारी प्राइमेट सिटीज दिखाई देगी। तो ये थी आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ आप सबको ये वीडियो पसंद आएगी। Thanks for watching.